TV nine की इलेक्शन बाइक आज आ गई है Burari में और ये विधानसभा क्षेत्र है। और सबसे बड़ी बात यह है कि Burari एक ऐसा क्षेत्र है जहां से बहुत बड़ी राजनीति शुरू होती है दिल्ली की। लेकिन सबसे बड़ी बात है कि बहुत सारी समस्याएं भी यहां पर हैं इस क्षेत्र में, लेकिन साथ ही साथ विधानसभा का एक ऐसा क्षेत्र है जो कि हमेशा चर्चा में रहता है। और MCD Election में भी यहाँ के जितने भी वार्ड हैं वो बहुत अहम हो जाते हैं और इसलिए इस वक्त हमारे साथ जुड़ रहे हैं यहाँ से जो विधायक हैं Sanjeev Jha. सर, आपका tv 9 पर स्वागत है। तीन बार आप इस क्षेत्र से सर विधायक रहे हैं और अब एमसीडी का चुनाव है। बहुत आ, कह सकते हैं कड़ा मुकाबला है क्योंकि BJP और कांग्रेस दोनों ने ही बहुत ही कह सकते हैं कि टक्कर देने वाले प्रतिद्वंदी मैदान में उतारे हैं।
सबसे पहले बहुत बहुत धन्यवाद आपका और हमारे क्षेत्र में आए इसके लिए आपका स्वागत भी। और देखिए, मुझे लगता है खैर कांग्रेस तो कहीं नहीं है। और कांग्रेस को मुझे लगता है वही हालात होने वाले जो विधानसभा में हुआ। आ, मुझे लगता है लेकिन BJP 15 साल से एमसीडी में है। 15 साल से अगर जनता पूछती है कि काम क्या हुआ तो एक काम नेता नहीं गिना पा रहे उनके, तो 15 साल में कोई काम नहीं हुआ। हम भी पूछते हैं 15 साल का काम बताओ, तो वो कोई स्टिंग लेके आ जाते हैं, कभी कुछ लेके आ जाते हैं, कभी कुछ लेके आ जाते हैं। इसका मतलब है कि आप आरोप तभी लगा जब आपने काम नहीं किया हो। 2020 के विधानसभा चुनाव में दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल जी ने कहा था अगर हमने काम किया तो काम के नाम पे वोट करना, अगर हमने स्कूल में काम किया तो वोट करना, हमने अस्पताल में काम किया है तो वोट करना, बिजली मुफ्त किया हो तो वोट करना, पानी मुफ्त किया हो तो वोट करना। कहने का मतलब ये है कि अगर आप काम करते हैं तो काम गिनाते हैं, फिर आरोप प्रत्यारोप नहीं करते। तो BJP कोई काम नहीं किया, लोग बहुत गुस्से में हैं और मुझे लगता है इस बार लोग प्रत्याशी जिताने के लिए नहीं, BJP से बदला लेने के लिए वोट करेगी।
सर, BJP से बदला लेने की जैसे सर आपने बात की, लेकिन हम देख रहे हैं कि लगातार जिस तरीके से BJP के आ, कह सकते हैं कि जो नेता हैं वो लगातार ये कह रहे हैं कि आम आदमी पार्टी के द्वारा बहुत ज़्यादा क्षेत्रों में लगातार काम नहीं किया गया, एमसीडी के भी जो कर्मचारी थे कहीं ना कहीं उनकी सैलरी का इशू तमाम रहा, तो इन सारी चीज़ों को कैसे काउंटर करेंगे सर?
और देखिए, मुझे लगता है वही तो मैं कह रहा हूँ कि 15 साल से एमसीडी में भाजपा है, उनको अपने काम बताने चाहिए जनता को कि आपने क्या काम किया। भाई पिछली बार उन्होंने संकल्प पत्र लाया था और क्या कहा था कि हम कूड़े का पहाड़ हटा देंगे, पूरे दिल्ली को चमका देंगे, कोई नया टैक्स नहीं लगेगा। आज देखिए कूड़े का पहाड़ जस का तस बना हुआ है, चारों तरफ कूड़े ही कूड़े दिखेंगे। BJP को, को कूड़ों, दिल्ली को कूड़ों का शहर बना करके रख दिया है। तो मेरा ये कहना है कि एक भी वादा जो उन्होंने संकल्प पत्र में कहा था उन्होंने किया नहीं, तो संकल्प पत्र खत्म हो गया। अब इनके संकल्प लोगों का भरोसा नहीं, तो उन्होंने नाम बदल दिया, वचन पत्र ले आए। अब वचन पत्र में भी वही बातें होंगी जो संकल्प पत्र में था। वचन पत्र भी नहीं पूरा होने वाला और जनता को भरोसा भी नहीं है। देखिए, अब अरविंद केजरीवाल कोई बात कहते हैं तो अरविंद केजरीवाल के बातों पे भरोसा इसलिए लोग करते हैं जो अरविंद केजरीवाल जी ने जो कहा वो किया, आपको याद हो 2013 में कहा बिजली आधा करेंगे तो उनचास दिन के अंदर कर दिया था, पानी मुफ्त उनचास दिन के अंदर कर दिया था। तो अरविंद केजरीवाल जी के बातों पे लोगों का भरोसा है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी के नेताओं पर लोगों का भरोसा नहीं रहा। तभी मैं कह, कह रहा हूं कि इस बार का चुनाव का परिणाम आप देखेंगे, जो दिल्ली के विधानसभा चुनाव का परिणाम था, कांग्रेस उसी तरह से आपको इस बार एमसीडी में दिखेगा।
सर, जिस तरीके से आ, हम देख रहे हैं लगातार बीते दिनों में टकराव की बहुत ज़्यादा स्थिति है। आ, एक तरफ आ, कह सकते हैं जो आम आदमी पार्टी है वो लगातार कह रही है कि हमारे जो तमाम नेता है उन्हें टारगेट किया जा रहा है, चाहे सत्येंद्र जैन का मामला हो, अभी सीबीआई की जो इंक्वायरी चल रही थी, चार्जशीट आ गई, उस चार्जशीट में मनीष सिसोदिया जी का नाम नहीं है।
बड़ा इंटरेस्टिंग है, 2015 से लगातार ये कोशिश करते रहे किसी तरह ये बदनाम हो जाएं, हम ये साबित कर दें कि ये भी भ्रष्ट है, मेरा काम हो जाएगा। याद है ना 2016 में सुंगलू कमेटी बनी थी, सारे दिल्ली सरकार के फाइल का एक एक लाइन पढ़ के जांच किया गया था, कुछ नहीं मिला। मुख्यमंत्री जी के यहाँ छापा पड़ा था, कुछ नहीं मिला। अब मनीष जी के यहाँ छापा पड़ा, एक्यूज नंबर वन थे वो, और बीजेपी के नेता सभी टीवी चैनल पे, कोई कहता आठ हजार करोड़ खा लिया, कोई कहता था दस हजार करोड़, कोई कहता एक हजार करोड़, कोई डेढ़ सौ करोड़, कोई चालीस करोड़। अब देखिए सीबीआई ने चार्जशीट दायर किया, इनकी अपनी एजेंसी जिसको प्रधानमंत्री मॉनिटर कर रहे थे, रोज प्रधानमंत्री ईडी डायरेक्टर से पूछ रहे थे कि कुछ करो, कुछ मिला कि नहीं मिला, लेकिन चार्जशीट में नाम नहीं है। तो 800 सीबीआई ईडी की ऑफिसर्स और 500 ज्यादा छापा मारने के बाद उनको एक अठन्नी का करप्शन नहीं मिला। तो देखिए बात वहां करप्शन की नहीं थी, वो सारे अधिकारी और कुछ निकालना चाहिए, कुछ तो निकल जाए, कुछ तो निकल जाए। तो इसका मतलब है कि प्रधानमंत्री की अपनी एजेंसी जो उनके एजेंट की तरह काम कर रहा है, वो साबित कर रहा है कि मनीष सिसोदिया कट्टर ईमानदार है। तो उनकी एजेंसी सबूत दे रही है, हमें जनता से की जरूरत ही नहीं है, लोगों से जरूरत ही नहीं है, उनकी एजेंसी बता रही है कि हम लोग बहुत ईमानदार लोग हैं।